नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल ShahTech में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताऊंगा जो है कुछ चर्चा करूंगा google discover के बारे में। तो google discover जो होता है दोस्तों, इस पर क्या क्या होता है, कैसे दोस्तों जैसे कि हम अपने ब्लॉग को, अपने पोस्ट को जो है रैंक करवाते हैं या उसको जो है गूगल सर्च कंसोल से जो है उसको जोड़ते हैं। तो गूगल जो है सर्च कंसोल होता है वो सर्च बेस्ड होता है, और जो google discover होता है दोस्तों वो इंटरेस्ट बेस्ड होता है। सबके मोबाइल पे जो है दोस्तों google discover में जो उसके गूगल के ऐप में जो कुछ भी हमें शो होता है वो जो है इंटरेस्ट बेस्ड होता है। जो कुछ भी हम खोजते हैं, जो कुछ भी हम सर्च कर, करते हैं, उसमें देखते हैं, वो हमारे इंटरेस्ट के बेस पे दिखाता है। सबके मोबाइल में दोस्तों अलग अलग सेटिंग होते हैं, अलग अलग जो है उनके इंटरेस्ट से के द्वारा जो है दिखाया जाता है। तो दोस्तों हम अपने जो है अपने ब्लॉग को, अपने पोस्ट को जो है google discover में कैसे ले जाएं, इसको दोस्तों इस इस टॉपिक को दोस्तों हमने कुछ सर्च किया है, इसको जो है कुछ इन्फॉर्मेशन इसके बारे में कलेक्ट किया है कि कैसे जो है इसको हम वहाँ पे भेज सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर जो दोस्तों आप सबने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा दोस्तों। और वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अगर जो हमको कोई चीज़ जो है ब्लॉग बनाना हो, कोई कंटेंट राइट करना चाहते हैं, तो उसको क्या है, हमको एक वेबसाइट की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों अगर जो हम अपने वेबसाइट को जो है, हम मान लीजिए वेबसाइट को कहीं से भी परचेज कर लेते हैं और उससे जो है वर्डप्रेस के जो वर्डप्रेस को जो है इंस्टॉल करके जो है हम अपना काम शुरू कर देते हैं। और उसमें क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे प्लगइन्स वगैरह जो है सब चीज़ को हम फिट करके इंस्टॉल करके रेडी कर देते हैं और ब्लॉग जो है उसको राइट करना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों ब्लॉग को जो है अगर जो हम राइट करना शुरू कर देते हैं तो ऐसे जो है हमारा कंटेंट जो है रैंक नहीं करेगा। भले ही जो है हम के को जो है रिसर्च करें, जो कीवर्ड जो है को हम रिसर्च करें, तो दोस्तों आप देखेंगे कि अगर जो आप स्टार्टिंग में ब्लॉग को जो है राइट कर रहे हैं और कीवर्ड को जो है रिसर्च करके डाल रहे हैं, ऐसा कीवर्ड रिसर्च कर रहे हैं जो दोस्तों गूगल पे रैंक कर सकता है, यूनिक हो, उस पर ट्रैफिक ज़्यादा हो और कीवर्ड डिफ़िकल्टीज जो है कम है, तो दोस्तों आप देखेंगे कि वो जो है आपका जो है सर्च में नहीं जाता है दोस्तों। तो उसको दोस्तों हमको सबसे पहले जो क्या करना होता है, उसको सर्च कंसोल में डालते हैं दोस्तों, ठीक है। सर्च कंसोल में जो है उसको इंडेक्स करवाते हैं। अपने जो है अपने वेबसाइट को जो है हमको क्या करना पड़ता है, सबसे पहले गूगल के सर्च कंसोल में जा करके सर्च इंडेक्स में अपने वेबसाइट को जो है रैंक उसमें जो है इंडेक्स करवाना पड़ता है। अब दोस्तों उसमें हम इंडेक्स करने के बाद जो है हम अपने हमारे वेबसाइट का जो है साइट मैप होता है उसका जो है यूआरएल जो है हम वहाँ पे पुट करते हैं, पोस्ट का, पेज का, या जो हमारा की है, कीवर्ड है, कैटेगरी है, सबका जो है यूआरएल क्या करते हैं हम वहाँ पे जो है गूगल के सर्च कंसोल में पुट कर देते हैं। जैसा कि दोस्तों मैं आपको भी दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं ये गूगल का सर्च कंसोल है। अभी मान लीजिए दोस्तों हम अपने साइट का जो है यहाँ पे यूआरएल डालते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे जो है ऑनर ऑटो वेरीफाइड, यहाँ पे हमने जो है सब वेरीफाइड करवाया है। अगर जो नहीं होता दोस्तों तो एक जो है एक की देता, एक यूआरएल देता, उसको जो है हम अपने वेबसाइट के जो है एडवांस में जा करके जो है एडवांस प्रॉपर्टी में जा करके उसको जो है हमको जो ये होता है जो डीएनएस होता है दोस्तों वहाँ पे जा करके हमको पेस्ट करना पड़ता। तो यहाँ पे हमारा सब कुछ डन है। अब दोस्तों जैसा कि हम जो है यहाँ पे जो है अपना सब इन्फॉर्मेशन डाल दिए हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हम अपना हर एक चीज़ पेज वगैरह जो है, जैसा कि जो कुछ भी पेज होता है या पोस्ट होता है यहाँ पे हमारा पड़ा रहता है, साइट मैप होता है। तो जो साइट मैप होता है दोस्तों वहाँ पे जो है हमको क्या अपने वेबसाइट का जो है यहाँ पे सब डालना पड़ता है। यानी कि मैं दोस्तों एक शुरुआती तौर पे बता रहा हूँ कि कैसे जो है हम स्टार्टिंग से ये सब काम करते हैं। हम तो दोस्तों ये तो बात की बात है, जो हम अगर अपने पोस्ट को जो है रैंक करवाएंगे हर एक चीज़ जो है सबसे पहले ये सब चीज़ जो है करना पड़ता है। इसमें दोस्तों गूगल के जो है सर्च कंसोल में इसके साइट मैप पे हम अपने जो है वेबसाइट को जो है यहाँ पे एंट्री करते हैं हर एक चीज़ का। तो कितना पेज है क्या है जो है इसके इंडेक्स पहले करवाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जिस प्रकार से जो है अपने वेबसाइट को जो है हम अपने इसमें इंडेक्स करवाते हैं, तो उसी प्रकार से दोस्तों google discover discover में जो ऐसा नहीं होता है, वहाँ पे जो है हम कुछ नहीं इस इसको जो है हम इस प्रकार से जो नहीं कर सकते। तो दोस्तों जो google discover होता है वो इंटरेस्ट बेस्ड होता है। इस पे जो है जो मोबाइल में या कहीं भी जो है हम गूगल में जो है इसके ऐप के द्वारा जो ओपन करते हैं दोस्तों, यानी कि जैसे कि तो दोस्तों इसमें जो है google discover में जो है ऐसे नहीं होता है। सब चीज़ जो है पहले हमको अपने वेबसाइट को पूरा एकदम प्रॉपरली सेटअप करना पड़ता है और उस पर जो है कुछ 20, 25, 30, 40 ब्लॉग जो है उसको हमको डालने पड़ते हैं दोस्तों। तो ऐसा नहीं है डायरेक्टली जो है दोस्तों ऐसे नहीं रैंक करता है दोस्तों। अब देखिए उसको हमको करना क्या है कि अगर जो हम जैसे google discover में दोस्तों हमको भेजने के लिए जो मोबाइल पे आप गूगल का ऐप खोलते हैं उस पर जो है कुछ न्यूज़ टाइप का आता है, हर एक चीज़ का डिफरेंट उसमें गूगल स्टोरी आता है, कुछ यूट्यूब का जो है कुछ वीडियोज़ आता है, कुछ ब्लॉग्स का आता है, न्यूज़ का आता है। तो हर एक चीज़ दोस्तों वहाँ पे जो शो करता है। तो जैसे कि मान लीजिए हम जो कुछ भी देख रहे हैं किसी किसी भी वेबसाइट से जो है कोई न्यूज़ देख रहे हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, तो उसका जो है पोर्शन वहाँ पे आता है।
लेकिन ये चीज़ कब होता है दोस्तों कि यहाँ पे आप देखिए, हम अपने डायरेक्ट जो है इस प्रकार का गूगल नहीं भेजेगा दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों गूगल जो है आप, आपके ब्लॉग पे जो है traffic आना चाहिए, यानी कि आपका जो है traffic जो है आपका पोस्ट जो है रैंक करना चाहिए। अब कैसे करेगा दोस्तों, स्टार्टिंग में तो कोई रास्ता नहीं है कि कैसे करेगा इसको। दोस्तों सबसे पहले क्या होता है कि हम अपने पूरे वेबसाइट को सेटअप करते हैं। वेबसाइट को जो है बना के रेडी करने के बाद जो है उस पर पोस्ट वगैरह जो है हम डालते हैं दोस्तों। हर एक चीज़ जो है आप, आप देख सकते हैं हमारे वेबसाइट में जो है, अभी मैं भी बहुत ज़्यादा स्टार्ट किया हूँ, तो यहाँ पे जो है हमारा भी कोई जो है इस पर traffic नहीं है दोस्तों। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो है दूसरा ब्लॉग है, मैं उस पर ठीक ठाक मेरा काम हो रहा है, लेकिन ये है मैं नया जो है क्रिएट किया हूँ यहाँ पे। तो, तो दोस्तों यहाँ पे जो है हर एक चीज़ जो है मैंने इस पर प्लगइन वगैरह हर चीज़ जो है इंस्टॉल कर रखा है। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं अभी देखिए एक मिनट इक्कीस सेकेंड में दोस्तों टोटल जो विजिटर यूनिट जो विजिटर हैं ये पाँच हैं, टोटल इंप्रेशन टोटल क्लिक जो है ये इतना दिखा रहा है दोस्तों, ठीक है। अब ये, अब ये दोस्तों इसको जो है तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि मैंने साइट जो है किट जो है इंस्टॉल कर रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पेज को जो है जो ओपन किए हैं यहाँ पे तीन है, दो है, तो इस प्रकार का जो है दोस्तों है। ये ऐसा नहीं है कि हम जो है इसको ओपन करते हैं, क्योंकि यहाँ से ऐसा नहीं जाता। जो कुछ भी दोस्तों हमारे इंटरनेट के द्वारा जो बाहरी जो है हमारे लोकेशन से जो बाहर जो क्लिक होते हैं उसका दिखा शो करता है यहाँ पे। तो दोस्तों इसमें करना क्या है कि हम भी जो भी ब्लॉग लिखेंगे दोस्तों सबसे पहले क्या करना है उसको हमको शेयर करना है। जब हमारे पास जीरो traffic होगा उसका, उसके बाद शुरुआती में हमको करना क्या है, जीरो traffic पे हमको अब कैसे अपने जो है पोस्ट को आगे बढ़ाना है, कैसे रैंक करवाना है दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों हमको अपने इंस्टाग्राम, टेलीग्राम जो भी हम हमारा ग्रुप है, व्हाट्सअप है, फेसबुक है दोस्तों, इंस्टाग्राम है, यहाँ पे दोस्तों हम क्या करते हैं अपने पोस्ट को जो है सेंड करते हैं, यानी कि अपने पोस्ट को वहाँ पे डालते हैं, शेयर करते हैं। तो वहाँ से क्या होता है कि हमारे जो पोस्ट जो पोस्ट जो है अलग-अलग जो हम शेयर करते हैं तो कुछ लोग जो होता है हमारे पोस्ट को पढ़ते हैं या देखते हैं, विजिट करते हैं दोस्तों। तो वहाँ से दोस्तों क्या होता है कि गूगल को जो है लगता है कि हाँ ये जो है इस पे जो है इसको पोस्ट करते ही जो है इस पे traffic कुछ आ रहा है दोस्तों। अब इसको दोस्तों क्या करना है, हमको ऐसे एक बार करके नहीं बैठना है, ठीक है। इसको जो है बार बार जो है हमको जब भी समय मिले, दस आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट, इस पे दोस्तों हमको traffic को जो है अपने शेयर को इसको करते रहना है।
अब दोस्तों इस चीज़ को अगर जो आप सोचिए कि अगर जो इस चीज़ को कोई चीज़ ऑटोमेटिक करे तो कितना अच्छा होगा, यानी कि अगर जो हम हमारा जो पोस्ट है डालते ही अगर जो कहीं पर शेयर होने लगे तो बहुत अच्छी बात है। इससे जो है हमारा जो है वेबसाइट बहुत ही जल्दी से, यानी कि महीनों, एक महीने के अंदर जो है हमारा जो है वेबसाइट रैंक कर सकता है। और इससे जो है हम traffic बढ़ेगा तो इससे दोस्तों हमारा जो है एडसेंस का अप्रूवल भी मिल जाएगा और दोस्तों इस पे जो है हमारी कमाई भी होने लगेगी। तो दोस्तों इसको करने इसको करने के लिए ये सब चीज़ जो है, ये सब पॉइंट जो है ज़रूरी है कि पोस्ट डालने के बाद जो है इसको हम व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे दोस्तों इसको अपने पोस्ट को शेयर करते रहें। यानी जो भी कोई पोस्ट लिखें डालें उसको जो है हम अपने फेसबुक हर एक चीज़ पे जो है शेयर करते जाएं। तो दोस्तों इससे क्या होता है कि अगर जो हम शेयर करेंगे, जैसे मान लीजिए हमारा फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, हमारे फॉलोअर्स वहाँ पे हज़ार दो हज़ार, मतलब जिसका जितना हो, ज़्यादा से ज़्यादा जिसका होगा उसका ज़्यादा से ज़्यादा रीच बढ़ेगा दोस्तों। तो उस पर क्या होगा कि एक बैग traffic जो है, अगर जो जैसे कि आप यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं तो उसका यूट्यूब जो है आप सबको नोटिफिकेशन भेजता है, यानी कि traffic भेजता है, नोटिफिकेशन भेजता है सब्सक्राइब बेस्ड पर। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं, अगर जो हमारा जो है सब्सक्राइबर नहीं ज़्यादा है, स्टार्टिंग में चैनल बनाए हैं, तो उससे क्या होता है कि जब हम वीडियो को डालते हैं तो हमको कोई व्यूज़ वगैरह नहीं आता। हमको क्या करना पड़ता है, शुरू में ही हमको फेसबुक यू फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे जो है हमको शेयर करना पड़ता है। इससे क्या होता है कि जब हम शेयर करते हैं तो लोग वहाँ से क्लिक करके जो है हमारे पेज पर जाते हैं, हमारे यूट्यूब वीडियो पे जाते हैं, विजिट करते हैं, कुछ देखते हैं। तो इससे दोस्तों क्या होता है, कुछ उसका traffic बढ़ता है। तो traffic जब बढ़ता है दोस्तों तो ये जो है उसके सर्च में जाता है, यानी सर्च इंडेक्स में हमारा वीडियो या हमारा ब्लॉग पोस्ट गूगल के सर्च में या यूट्यूब के सर्च में, ये अलग अलग पोर्शन है दोस्तों, ये सब जाता है। तो हम उस पर जो है हमारा कुछ रीच बढ़ता है, धीरे धीरे करके जो है हमको सब्सक्राइबर भी मिलते हैं वहाँ से। यानी कि कोई भी हम शेयर करने के बाद जो है कोई विजिट किया तो वहाँ पे जो है हमको सब्सक्राइबर भी यूट्यूब के कंडीशन में मिल जाता है। वेबसाइट के कंडीशन में दोस्तों गूगल को लगता है कि हाँ इस पर जो है traffic डालने के बाद ही आ, आने लगता है दोस्तों, क्योंकि ये दोस्तों एक सही traffic नहीं होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई शेयर करने के बाद जो जाता है वो ऐसा traffic नहीं होता, क्योंकि वो डायरेक्ट जो है पेज खुलता है दोस्तों। जो ऑर्गेनिक traffic होता है वो दोस्तों, अगर जो हम कोई कीवर्ड को सर्च करके वहाँ पहुँचते हैं दोस्तों, यानी कि गूगल जो हमको सजेस्ट करता है वो जो है ऑर्गेनिक जो है वो उसका traffic होता है, उसका जो बहुत शुद्ध traffic उसको कह सकते हैं, ऑर्गेनिक traffic कह सकते हैं, तो वहाँ से ज़्यादा आता है। लेकिन अगर जो हम कहीं शेयर करते हैं ऑर्गेनिक traffic नहीं रहता है। लेकिन दोस्तों इस प्रकार के जो है हम करने के बाद जो है गूगल उसको रैंक करता है, यानी कि सर्च कंसोल में उसको जाता है, सर्च में, सर्च इंडेक्स में हमारा जो है blog वगैरह जाता है, तो उससे जो है हमारी रीच बढ़ती है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे जो है नोटिफिकेशन, जैसा कि मान लीजिए हम क्या करते हैं कि हमको भी एक ब्लॉग को जो या आर्टिकल जो हमको पोस्ट करते हैं वहाँ पे भी हमको एक यूज़र की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि वहाँ पर भी हमको एक यूज़र की ज़रूरत पड़ती है। अब दोस्तों मान लीजिए कि अब हम यहाँ पे सर्च करते हैं, यहाँ पे जो है अपने वीडियो को हम शेयर करते हैं दोस्तों। जैसा कि मान लीजिए आप, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमको यहाँ पे कुछ traffic यहाँ पे जो मिला है दोस्तों, ये ये चीज़। अब इसको दोस्तों हम वीडियो को क्या किए हैं, इसको शेयर किए हैं दोस्तों। अब जैसे मान लीजिए हम इसको जो है फेसबुक पे जो है शेयर कर रहे हैं दोस्तों आपके सामने, ठीक है। अब इसको फेसबुक के फेसबुक पर जो है इसको शेयर कर रहे हैं। यहाँ पे जो कुछ भी आप लिख भी सकते हैं, यानी कि कुछ भी आप लिख सकते हैं या उसी का हेडिंग भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों क्या हम हमने पोस्ट को शेयर कर दिया है, ठीक है। अब ये चीज़ दोस्तों एक बार नहीं है, आपको बार बार जो है जब तक आपका जो है आपका traffic ना बढ़ जाए, कुछ सौ दो सौ मतलब traffic आपका ना जब बढ़ जाए तो आपको करते रहना है। ऐसा नहीं है कि मतलब आप एक बार दो बार शेयर कर दिए हो गया, दस बीस traffic आ गया, दस बीस जो है क्लिक आ गया, इंप्रेशन आ गया। तो यहाँ पे जो है दोस्तों आपको बार बार जो है सब करते रहना है शुरुआती दौर में, तो जिससे जो है आपका traffic जो है कुछ मेंटेन रहे। तो यहाँ से दोस्तों आपको जो है अपने पोस्ट को शेयर भी करना है, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके जो है हर जगह ट्विटर पे, फेसबुक पे जो है, व्हाट्सएप पे, यहाँ पे जो इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम चैनल पे दोस्तों हर जगह दोस्तों आपको इसका इसको शेयर करते रहना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो है traffic रीच बढ़ेगा। अब दोस्तों मान लीजिए कोई भी कोई भी जो है यूज़र जो है, मान लीजिए फेसबुक का, इंस्टाग्राम का, कहीं का भी यूज़र जो है आपके वेबसाइट पे विजिट करता है, तो यूट्यूब की तरह तो नहीं है कि वहाँ पे जो है आप सब्सक्राइब सब्सक्राइबर हैं और नोटिफिकेशन गया यहाँ पे आ गया। तो दोस्तों यूट्यूब की तरह भी जैसे यूट्यूब वीडियो डालते ही यूट्यूब क्या करता है, नोटिफिकेशन भेजता है सबके पास कि आप जो है वीडियो डाल दिए हैं, तो लोग जो है वहाँ पे उसको खोल ओपन करके जो है देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे भी दोस्तों एक सर्विस होता है, इसमें पेड भी होता है, कुछ फ्री भी होता है, जो है पुश नोटिफिकेशन का। जैसा कि दोस्तों आप कोई वेबसाइट जो है ओपन करते हैं, कोई भी वेबसाइट दोस्तों ओपन करते हैं यहाँ पे, तो जैसा कि मान लीजिए, तो दोस्तों हमारे कहने का मतलब ये है कि जो वेब पुश नोटिफिकेशन होता है अनब्लॉगर या ब्लॉग पे जो है, तो यहाँ पे दोस्तों पुश अलर्ट इसको बोला जाता है। इस पे जो है कुछ वेबसाइट हैं जो आपके वेब उस पे जो है पुश नोटिफिकेशन भेजते हैं। तो उनका दोस्तों जो है उनका एपीआई है या उनका कोई कोड है दोस्तों जो यूज किया जाता है। इस पे दोस्तों मैं एक वीडियो बनाऊंगा जो है इस चीज़ पे कि कैसे इसको यूज़ किया जाए। दोस्तों हम भी इसको जो है यूज करेंगे इसके बारे में जो है पुश नोटिफिकेशन के बारे में। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं भी कहीं से भी इसको रिसर्च किया हूँ कि कैसे जो है आपके ब्लॉग पे, जो आपके वेबसाइट पे जो है बहुत सारे traffic बढ़ते चले जाते हैं, आपका जो है यूजर भी बढ़ता चला जाता है दोस्तों।
अब इसमें दोस्तों मान लीजिए आप फेसबुक पे जो शेयर किए हैं दोस्तों, वो जो यूजर जो है वहाँ के जो यूजर हैं आपके वेबसाइट को जो है ओपन किए, तो यहाँ पे दोस्तों एक जैसे कोई वेबसाइट ओपन करता है तो यहाँ पे अलाउ और ब्लॉक का आता है कि यानी पुश नोटिफिकेशन आता है। अगर जो आप अलाउ कर देते हैं दोस्तों तो वो क्या करता है कि अगर जो जैसे ही कोई आप जो है पोस्ट डाल डालते हैं तो वैसे दोस्तों अगर जो वो यूजर के पास जो है जैसे कोई अपना वेबसाइट मतलब कोई भी पेज ओपन करता है, ठीक है, वो अपना पेज जैसे कोई ओपन करता है तो उसको एक पुश नोटिफिकेशन आ जाता है कि हाँ ये चीज़ जो है पोस्ट जो है उसका टाइटल, उसका थंबनेल जो है हर एक चीज़ जो है वो प्रॉपरली जो है शो करता है। तो दोस्तों वो क्या करता है, डायरेक्ट जो है ओपन करके देखने लगता है या उसको पढ़ने लगता है। तो इससे क्या होता है कि इस प्रकार का जो है, जैसे मान लीजिए आप स्टार्टिंग में शेयर किए तो 10-20 का नोटिफिकेशन, 100 का नोटि लोग ओपन किए, उसमें 10-20 जो है उसको अलाउ कर दिए, तो उसमें क्या होगा उनको नोटिफिकेशन दोस्तों बार जाएगा। अब उस नोटिफिकेशन का यूज करके दोस्तों वो आपके traffic पे जाएंगे। तो इस प्रकार से बार बार आपको करने से जो है क्या होगा कि जितना भी नोटिफिकेशन जाएगा दोस्तों, कोई भी जो है सर्च करके जाएगा, चाहे जैसे जाएगा नोटिफिकेशन जैसे वो अलाउ करेगा। और कहीं कहीं भी दोस्तों तो हिडन ऑटोमेटिक अलाउ भी हो जाता है कि जिससे यूजर को पता भी नहीं चलता है और उस जो है उनको अलाउ हो जाता है। और जैसे ही कि वो अपना पेज खोलते हैं तैसे उनको नोटिफिकेशन दिखाई पड़ता है और वो जो है उस पर उस वेबसाइट पे जाते हैं, वहाँ पे जो है उसका traffic बढ़ता है, उस रीच बढ़ता है दोस्तों। तो यहाँ से दोस्तों बहुत सारा जो है traffic जो है धीरे धीरे करके जो है एक तरह से समझ लीजिए कि एक इस प्रकार से ग्रो होता है, एक जैसे नीचे से ग्राउंड लेवल से जो है हाई पर जाता है इस प्रकार से। तो इस प्रकार से दोस्तों वहाँ पे जो है traffic बढ़ने लगता है, जिससे या आपका जो है बहुत सारे जो है मतलब मनी को जो है अर्न कर सकते हैं। अगर जो आपका एडसेंस अप्रूवल मिल गया है दोस्तों, और जल्द नहीं है तो जल्दी से एडसेंस अप्रूवल भी मिल जाएगा, क्योंकि आपके साइट्स पे जो है ध्यान रखना कुछ दोस्तों, यहाँ पे भी एक आपको हर एक ब्लॉग का जो है जो जो फीचर इमेज होता है, एक थंबनेल टाइप का होता है, उसको जो है बहुत बेहतर बनाना, अपीलिंग बनाना। ऐसा नहीं है कि जो है आप क्लिक बैट ना बहुत ज़्यादा बनाए, नहीं तो स्पैमी स्पैमी हो जाएगा, तो गूगल जो है उसको कुछ पेनलाइज भी कर सकता है। तो यहाँ पे ये चीज़ देखना है दोस्तों, अपीलिंग बनाना है बहुत ज़्यादा जो है यूट्यूब की तरह जो है ऐसा नहीं कि नहीं है कि बहुत ऊपर थंबनेल में कुछ भी है और कंटेंट में कुछ है, ऐसा मिसलीडिंग मिसगाइड ना हो। तो यहाँ पे दोस्तों जो है आपके चैनल का जो है आपके ऐसा नहीं है दोस्तों, आप जो है उस सर्विस का यूज करके आप यूट्यूब का भी अपने वेबसाइट का भी जो है पुश नोटिफिकेशन भेज सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार के जो अगर जो आपका जो है जब बहुत सारे जो है traffic बढ़ने लगेगा दोस्तों, तो ऑटोमेटिक जो है google discover में भी आपका शो होने लगेगा। अगर जो, जो कुछ भी यूजर आपके जो है ब्लॉग पोस्ट को रीड कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो उसके बाद जो है उनके जो है अगर जो गूगल का ऐप खोलेंगे दोस्तों तो वहाँ पर भी जो है आपका जो है आपका जो है ब्लॉग पोस्ट है या आपका वीडियो है उनको शो होने लगेगा, यानी कि google discover में भी ये चीज़ जाने लगेगा, जिससे जो है आपका बहुत हाई रीच जो है बढ़ने लगेगा, जिससे आपका इनकम भी, इनकम सोर्स जो है आपका बढ़ जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों मैं ये सब चीज़ पे जो है मैं अभी तो इसको ऐसे ही जनरली आपको बता दिया हूँ, और इस इस पे जो है पुश नोटिफिकेशन का भी एक वीडियो जो है मैं अपने जो है खुद इम्प्लीमेंट करके जो है आप सबको बताऊंगा कि कैसे इसको करना है, इसको बाकायदा जो है बताऊंगा। तो दोस्तों अगर जो हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।